नमस्कार दोस्तों, धनराज अहलावत यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। कवर स्टोरी में जानते हैं न्यूटन के बारे में कुछ महत्वपूर्ण तथ्य। दुनिया की सबसे ज़रूरी वैज्ञानिक खोज करने वाले आइजैक न्यूटन के घर में एक पेंटिंग मिली। माना जा रहा है कि इस अनोखी पेंटिंग को न्यूटन ने ही बनाया होगा और जिस घर में यह पेंटिंग मिली उसमें न्यूटन बचपन में रहा करते थे। वैज्ञानिकों ने न्यूटन के गाँव में जिस ग्रेविटी यानी दीवार पर बनी पेंटिंग की खोज की है, उसके लिए वैज्ञानिकों को विशेष तकनीक का सहारा लेना पड़ा। ब्रिटेन के नॉटिंघम ट्रेंट यूनिवर्सिटी की एक शोधकर्ता क्रिस पिकअप ने एक आइजक न्यूटन की के गृह स्थान पर एक उस पेंटिंग की खोज की। शोध के दौरान उन्हें एक हाल ही की दीवार पर एक पवन चक्की का स्क्रैच मिला। आरटीआई नाम की आधुनिक तकनीक की मदद से इस पूरे स्क्रैच की जाँच करने के बाद वैज्ञानिकों ने कहा कि ये आइजक न्यूटन के करीब 350 साल पहले बचपन में बनाया हुआ है होगा। और गौरतलब है कि लंकाशायर में न्यूटन का बचपन बीता और यही उन्होंने पहली बार प्रकाश को प्रिज्म से निकालकर महत्वपूर्ण वैज्ञानिक सिद्धांत का प्रस्तुत किया। साथ ही इसी जगह पर उन्होंने दुनिया का सबसे महत्वपूर्ण गुरुत्वाकर्षण का नियम भी ईजाद किया था। उन्होंने पेड़ से सेब के गिरने से प्रभावित होकर गुरुत्वाकर्षण के नियम की, की खोज की थी। वैज्ञानिकों का कहना है कि विश्व के सबसे महान वैज्ञानिक में शुमार न्यूटन की ये पेंटिंग इस बात को लेकर अहम जानकारी दे सकती है कि वह बचपन में क्या लिखते पढ़ते थे। साथ ही ऐसी चित्रकारी उसके जीवन में को लेकर कई अनेक और अनोखे तथ्य सामने ला सकती है। न्यूटन का जन्म एक किसान परिवार में 1642 में हुआ था। Newton ko painting का बहुत शौक था। वह अक्सर पढ़ते हुए अपने नोट्स दीवारों पर लिखते थे। इसके साथ ही वह अलग अलग तरह की पेंटिंग भी इन्हीं दीवारों पर बनाते थे। इससे पहले भी 1920 और 1930 के दशक में न्यूटन की कई पेंटिंग लोगों को मिली थी।
Thanks for watching video. Dhanraj Ahlawat YouTube channel को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। Thank you.